AI written content को humanize करकर ही आप अपने blog, article या किसी और के content को humanize करके पैसे कमा सकते हैं अब चाहे आप अपना written content monetize करना चाहते हैं जैसे के blog, article या और कुछ या किसी और को ये service provide करना चाहते हैं जैसे के fiverr, upwork, itc या किसी और platform पे तो चलें AI से लिखवाए written content को seconds में humanize करने का तरीका सीखते हैं AI detector pro के साथ तो description में आपको link मल जाएगा, नहीं तो आपने google पे लिख दिना AI detector pro सबसे पहला जो link आपको मिलेगा वो ही इसका authentic link है यहाँ पे आपने get started for free कर देना है, free करने के बाद आपने यहाँ पे account बना लेना है account बनाने के लिए आपको अपना नाम, अपना email address और यह सब information इसके अंदर डाल देनी है इसके बाद आपके उस सामने इस तरह का dashboard कुलेगा, अभी यह free account है, आप भी इसी तरह अभी free account के अंदर ही आएंगे तो पहला step करने के लिए, आपने देख रहे हैं, यहाँ पे dashboard है, और कुछ भी यहाँ पे अभी हमने generate नहीं किया, ना चेक किया, सब zero आ रहा है, zero AI generated, zero human return यहाँ पे left side पे आपको report के option अदर आ रही है, अगर आपने यहाँ कुछ बनाया होगा, तो वो यहाँ पे mention होगा, project के option है, project भी अभी हमने नहीं बनाया, तो हम dashboard में जाएंगे, उससे पहले हम chat GPT पे जाते हैं, और AI से कुछ भी लिखवा ले दें, तो मैं एक blog लिखवात है, तो यह blog इसने मुझे लिखके दे दिया, chat GPT ने, मुझे simply इसको copy करना है, और इसको लेकर चले जाना है, AI detector pro में, आप कोई भी written content बना सकते हैं, जरूरी नहीं blog और article हो, कुछ भी यहाँ से अगर आप लिखवाना चाहें, और उसको अगर आपने अपनी website पे डालना है, रैंक करवाना है, तो आपको AI से उसको हटाना पड़ेगा, उसको humanize बनाना पड़ेगा, तो new report plus के हम click करेंगे, अब आपके समने दूसरी option खुल लेगे, जो reports की option है, यहाँ पे आपने इसको paste कर देना है, जो भी आपने content लिखवा रख है, उसको यहाँ पे कर देंगे, paste, paste करने के बाद इसको हमने कर लेना है, analyze, right side पे जो आपको button नजर आ रहा है, analyze, analyze होने के बाद यह देखें, नीचे एक अपनी report add हो चुकी है, इसको हम कर लेंगे open और इसका जायदा लेते हैं, तो open जैसे ही आप करेंगे, आपके सामने इसकी report आजेगी, यहाँ पे लिखा ह हुआ है कि यह content है, 98% AI से लिखा हुआ लग रहा है, यानि यह detect हो सकता है, आपकी website या कोई भी blog rank भी नहीं करेगा, क्योंकि यह AI से लिखा हुआ है, यहाँ पे इसकी specific report भी आ रहे हैं कि हर paragraph के अंदर, जो red color से आपको word नजर आ रहे हैं, वो बहुत जल्दी detect हो जाएंगे उसके बाद yellow color है, वो भी detect हो सकता है, यह सिर्फ अभी report है, जो कि आप free में generate कर सकते हैं, report इसके लिए भी आपने plan नहीं खरीद है, और मैं भी free ही चला रहा हूँ, नीचे आपको detail से इसकी एक एक चीज़ बताई जाएगी, अगर आप यह देखना चाहें, तो आप देख स change करना चाहें, तो वो सब भी मैं आपको बता दूँगा, तो अब हमने open with AI eraser कर लेना है, क्योंकि अब हम इसको बदलना चाहा रहे हैं, तो तीसरे page पे जब आएंगे, तो यहां पे मजीद आपको detail नजर आना शुरू हो जाएंगी, अगर आप manually कोई word change करना चाहते हैं, जै AI उसको humanize समझेगा, उस खास word को, तो अगर आप word by word करना चाहें, या खुझ दुबारा से लिखना चाहें, तो यहां पे edit करके लिखा जा सकता है, लेकिन हमने क्योंकि AI से ही करना है, paragraph भी मैं आपको change करके बताता हूँ कि सिर्फ एक अगर paragraph आपने change करना हो, तो उसके क्यों सा ऐसा paragraph है, जो ज़्यादा AI उसको detect कर सकते हैं, नीचे मजीद देखें, option है, अगर आप पढ़ना चाहें कि red का मतलब है, orange का मतलब है, हुआ पढ़ सकते हैं, वापीज उपर जाएंगे, और यहां पे आपको एक बटन नदर आएगा, show top priority edit, यानि कि क्यों सा ऐसा paragraph ह है, जो कि हमें सबसे पहले change करना चाहिए, जो सबसे ज़्यादा problem create कर रहा है, तो इस बटन के उपर click करेंगे, इसने बता दिया कि यह जो paragraph है, यह सबसे ज़्यादा chance है, कि इसकी वजह से आपका जो content है, written content वो पकड़ा जाता है, तो अगर आप सिर्फ एक paragraph को change करना जाए तो इसको select करेंगे, नीचे आएंगे, eraser tool के अंदर, तो यहाँ पर है suggested paragraph, उपर आपको दो option नदर आ रही है, इसके वाँपर आप click करेंगे, और आपका जो एक paragraph है, वो फोरन बतल जाएगा, और अगर आप सारा बतलना चाहते हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, यानि कि replace हो जाएगा humanize content के साथ, यहाँ पर आप देख रहे है, alternative for this paragraph, तो यहाँ पर alternative है इसके कि आप यहाँ से कोई भी choose कर सकते हैं paragraph, जो कि पुराने paragraph को remove कर देगा, उसको replace कर देगा, इसको आप पढ़ भी सकते हैं, आपको नहीं पसंद आए, आप इसको मजीद change कर सकत हैं, वापिस उपर आते हैं दूसरा paragraph इसी तरह हमने choose किया और इसको कर दिया, humanize document, यानि सिर्फ एक जो हमारा paragraph है, सिर्फ हम उसको अगर humanize करना चाहरे हैं, तो आपने यहाँ से इसको कर दिया, उपर जाएंगे और यह humanize हो चुका है, अगर आप इसको re-scan करेंगे तो य report इसकी check कर सकते हैं, कि यह एक paragraph में से कोई भी AI की चीज detect नहीं कर सकेगा, और यह देखें, नीचे वाले paragraph में कोई भी इसने चीज detect नहीं की, लेकिन अब हमें सिर्फ पूरा article जो है, वो एक click से detect करना है, और उसको replace करना है, और उसको दुरूस करना है, तो detect तो हो चुक है तो आप हम क्या करेंगे, किसी चीज़ को select नहीं करेंगे, नीचे आएंगे, और नीचे जो आपको option नज़र आ रही है, humanize recommend, तो सिर्फ आप यह कर लेंगे, अगर आप पूरा एक second में, या तकरीबन 5-7 second में इसको, आप humanize करना चाहरे है, तो यह देखें, यह humanize हो चुका है, अब हम इसको re-scan करके, दुबारा भी चेक कर लेंगे, देखें, यहाँ पर हर चीज़ red, yellow सब पदम हो चुका है, और बहुत अच्छा सा, ऐसे ही लग रहा है, जैसे किसी इंसान ने इसको लिखा हो, article को, blog को, तो दुबारा से re-scan करके, re-check कर लेंगे, और यह देख से हमारा blog, pause या कोई चीज़ भी detect नहीं हो सकती, तो अब हम चले जाएंगे, re-check करने के लिए GPT-0, यह भी एक detect करने का platform है, जो कि neutral है, इसका AI detector से कोई तालब नहीं है, लेकिन मैं आपकी तसल्ली के लिए, re-check करने के लिए बता रहा हूँ, GPT-0 पे जाके, इसको हमने paste कि और इसको detect किया, देखें, यह भी इसको नहीं पकड़ सकती, यह नहीं AI detector pro की 100% accurate report है, तो वहाँ पे आप detect भी कर सकते हैं, उसको humanize भी कर सकते हैं, तो यह देखें, human human, zero percent जो है chance है, यह AI से लिखा गया हूँ, तो यह tool use करके, आप AI से content लिखवा के, अच्छे खासे पैसे क हमा सकते हैं, चाहे अपना blog post या कोई भी written content लिखें, या लोगों को service दें, उसके लिए आप unlimited plan भी ले सकते हैं, जैसे कि मैंने लिया हुए मिझे दुबारा इसको purchase करने की जरूरत ही नहीं है, plans में आपको बिता देता हूँ, free plans में तीन report आपको मिलती है, free में, अपना content य इसमें 100 reports हैं, जो के आपको अभी half rate पर पढ़ रहा है, यानि 28 dollar का तो ये 13 dollar 13.99 का पढ़ रहा है, लेकिन मैंने unlimited ही ले रखा है, अगर आप भी पैसे कमाना जाते हैं इस tools है, तो आपको unlimited लेने का ही मैं में मशुरा दूंगा, जो के अभी आपको तक्रीबन 24-25 dollar का पढ़ ले सकते हैं, आगे भी इसकी जितनी भी gigs हैं, Fiverr पे, Upwork पे, ये वाली gig बहुत ज़्यादा सेल हो रही है, आप अपनी gig भी बना सकते हैं, अगर आप Fiverr पे gig बनाना चाहते हैं, तो मेरी उसके उपर भी वीडियो है, ये services दे के, या अपने content को आप humanize करके, monetization करके, अच के लिए इतना ही, comment में बताइएगा, ये टूल आपको कैसा लगा, कल फिर मिलते हैं, एक ने AI टूल के साथ, AI Mini Maker चैनल को सब्सक्राइब करना,